Search console mastery course. दोस्तों आज का वीडियो आप सबके लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, क्योंकि आप सब क्या करते हो, वेबसाइट पे बहुत ज़्यादा मेहनत करते हो, लेकिन मैक्सिमम ब्लॉगर Search Console पे इतना इंपॉर्टेंस नहीं देते हैं। सिर्फ आते हैं भाई, अपना इंडेक्सिंग चेक करते हैं और कितना Traffic आया ये चेक करते हैं। लेकिन Search Console एक ऐसा फ्री टूल है जो कि गूगल आपको देता है, उसको इस्तेमाल करके आप, आप लोग अपना रैंकिंग भी इंप्रूव कर सकते हो और आपका Traffic भी इंक्रीज कर सकते हो, सिर्फ और सिर्फ Search Console के इस्तेमाल करके। और ये कैसे करना है लोगों को पता ही नहीं है, जो कि आज मैं आपको बताने वाला हूं भाई Search Console को सही डायरेक्शन पे कैसे इस्तेमाल करें। चलिए आज का वीडियो आप लोग के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है, इसलिए टाइम वेस्ट नहीं करेंगे, सीधे स्क्रीन पे ही चलेंगे और Search Console को एक्सप्लोर करेंगे, क्योंकि आज का वीडियो है Search Console मास्टरी कोर्स। अभी दोस्तों हम लोग स्क्रीन पे हैं, अब हम क्या करेंगे, Search Console को एक्सप्लोर करेंगे, वो भी वन बाय वन हर एक फीचर को, और तभी आप लोग बेहतर तरीके से समझ भी पाओगे। और सबसे पहले समझने के लिए कोशिश करो, अगर कहीं पे समझ नहीं पाओगे तब पूछना, मैं बता दूंगा, ठीक है। तो सबसे पहले हम Search Console को क्या करेंगे, ओपन करेंगे। देखिए मैंने यहाँ पे एक चीज़ किया है, देखिए सबसे पहले मैंने डाला था google search console, उसके बाद ये पहला वेबसाइट मिला था उसको मैंने ओपन किया, तो ये मुझे दिखा google search console. अगर अभी तक आपने इसको इस्तेमाल ही नहीं किया है तो आपको कुछ इस तरह का इंटरफेस दिखेगा। लेकिन अगर आपने आप, आपका वेबसाइट को गूगल पे ऐड कर दिया है, Search Console पे वेरीफाई कर दिया है, तब हमें ऐसा इंटरफेस देखने को मिलेगा। अभी देखो मैंने यहाँ पे ओपन कर रखा है अपना Soumya Help डॉट कॉम जो ऑफिशियल वेबसाइट है उसका डेटा अभी आपके सामने है। और यहाँ पे ट्रिपल डॉट जो कि मेन मेन्यू, और मेन मेन्यू के सेक्शन में आप देखोगे यहाँ पे बहुत सारे ऑप्शंस है जिनको आप समझना चाहिए और सही से समझ के सही से इस्तेमाल भी करना चाहिए, तभी आप अपना वेबसाइट का रैंकिंग और Traffic को Boost कर पाओगे। और दोस्तों मैं आपको हर एक चीज़ को समझाऊंगा अच्छे से, तभी आप लोग इसको सही से इस्तेमाल भी कर पाओगे, क्योंकि आज का वीडियो एक फुल कोर्स है जो कि Search Console के ऊपर, तो इसीलिए कोशिश करिए थोड़ा अच्छे से समझने के लिए। तो यहाँ पे देखिए सबसे पहले हमें क्या-क्या ऑप्शंस मिलता है, मतलब क्या-क्या फीचर्स मिलता है, वो एक एक करके मैं बता देता हूँ, जस्ट शॉर्ट में बताऊंगा। उसके बाद हर एक चीज़ को जो कि हमारा काम का है उसको हम लोग डिटेल में एक्सप्लोर करेंगे, ठीक है। तो सबसे पहले हम लोग सारे फीचर्स, सारे ऑप्शंस को एक एक बार देख लेते हैं। जैसे कि ओवरव्यू जो ऑप्शन है जो कि हमें सबसे पहले दिखता है, यहाँ पे देखिए ओवरव्यू पे मेन इंपॉर्टेंट सेक्शन दिखता है, जैसे कि परफॉर्मेंस ओवरव्यू पे आता है, तो ये भी एक इंपॉर्टेंट सेक्शन है। परफॉर्मेंस, इंडेक्सिंग, उसके बाद आप देखोगे एक्सपीरियंस, उसके बाद देखोगे एनहांसमेंट। बस ये चार मेन इंपॉर्टेंट पार्ट है जो कि ओवरव्यू पे शो करते हैं। उसके बाद का ऑप्शन है परफॉर्मेंस, जो कि डीप इंफॉर्मेशन देता है आपका वेबसाइट कैसे परफॉर्म कर रहा है Google Search Console पे।
उसके बाद यूआरएल इंस्पेक्शन, इसका मतलब है हम इसको इस्तेमाल करके देखेंगे कि हमारा जो वेबसाइट है गूगल पे सही से इंडेक्स है कि नहीं है, तो इसको हम इस्तेमाल करेंगे। लेकिन इसको भी लोग सही से इस्तेमाल नहीं करते हैं, ठीक है। उसके बाद चलेंगे पेजेस इंडेक्सिंग। देखिए इंडेक्सिंग ऑप्शन के अंदर आता है पेजेस, कि हमारा कितने सारा पेज इंडेक्स है और कितने इंडेक्स नहीं है। और यहीं पे आपको एक चीज़ दिखेगा, भाई यहाँ पे 442 पेज इंडेक्स नहीं है, तो यहाँ पे लोग बहुत ज़्यादा कंफ्यूज होते हैं। इसको भी हम लोग डिटेल में एक्सप्लोर करेंगे। उसके बाद वीडियो पेज, और इस पे बताएगा कि आपकी वेबसाइट पे कितना वीडियो है जो कि इंडेक्स है और नहीं है, जो कि मेरे सात वीडियो अपने सारे पोस्ट के अंदर टोटल सात वीडियो है, तो वो भी इंडेक्स्ड है, ठीक है। उसके बाद देखोगे साइट मैप। साइट मैप आपको पता लगेगा कि आपने यहाँ पे क्या-क्या साइट मैप डाला है, वो सही है या नहीं है, सब कुछ आपको दिखेगा। और आप चाहो तो नए साइट मैप अगेन यहाँ पे ऐड भी कर सकते हो। और साइट मैप बहुत इंपॉर्टेंट है हर एक वेबसाइट के लिए, तभी गूगल अच्छे से उसको एक्सप्लोर कर पाएगा। अगर साइट मैप नहीं होगा तो गूगल भी नहीं समझ पाएगा। उसके बाद देखोगे आपको मिलेगा रिमूवल्स। रिमूवल्स मतलब दोस्तों मान के चलो आपने कोई वेबसाइट का, अपने वेबसाइट का कोई पोस्ट डिलीट किया, सिर्फ आपको वेबसाइट से हटाना ही काफ़ी नहीं है, आपको आके यहाँ पे भी रिक्वेस्ट करना पड़ेगा ये पोस्ट को रिमूव कर दो। उसके लिए यहाँ पे ऑप्शन मिलता है न्यू रिक्वेस्ट। अगर आप टेम्पररी कोई यूआरएल को रिमूव करना चाहते हो या फिर आउटडेटेड कंटेंट है या फिर सेफ सर्च फिल्टर, ये सारे ऑप्शन का आप इस्तेमाल कर सकते हो, लेकिन सबसे पहले आपको रिक्वेस्ट करना पड़ेगा रिमूव करने के लिए, ठीक है। देन उसके बाद आपको मिलेगा एक्सपीरियंस। दोस्तों एक्सपीरियंस मतलब कि आपका वेबसाइट लोड कैसे हो रहा है, गूगल पे कैसे यूजर के सामने ओपन हो रहा है, सारा का सारा एक्सपीरियंस यहाँ पे मिलता है। जैसे कि page experience, hundred percent good URLs with on mobile and on desktop. जैसे कि देख सकते हो मोबाइल पे हंड्रेड परसेंट गुड यूआरएल, क्योंकि मेरा वेबसाइट बहुत फास्ट ओपन होता है, ठीक है। उसके बाद देखोगे आपको सारा का सारा ऑप्शन दिखेगा गुड, जैसे कि कोर वेब वाइटल, जो कि ये भी ऑप्शन है वो भी गुड है, और मोबाइल यूजिबिलिटी गुड है, और एच टी पी एस मतलब एस एल सर्टिफिकेट भी है, इसलिए सारा ऑप्शन यहाँ पे गुड दिखा रहा है, ठीक है। उसके बाद देखोगे यहाँ पे कोर वेब वाइटल, वो भी यहाँ पे आपको दिखेगा भाई सारा का सारा गुड यूआरएल, मोबाइल पे भी और डेस्कटॉप पे भी। उसके बाद मोबाइल यूजिबिलिटी यानी कि मोबाइल फ्रेंडली है कि नहीं, ये भी मोबाइल फ्रेंडली है, कोई भी एरर नहीं है, तो यहाँ पे ये ऑप्शन मिलता है। उसके बाद एनहांसमेंट, एनहांसमेंट मतलब कि हम अपने वेबसाइट पे अपने पोस्ट के अंदर क्या-क्या स्कीमा यूज किया है। जैसे कि आप देखोगे मुझे यहाँ पे दिखता है पांच ऑप्शन, जैसे कि breadcrumbs, F A Q, review snippet और साइट लिंक, सर्च बॉक्स और वीडियो। और ये सारे स्कीमा मैंने अपने पोस्ट के अंदर यूज किया है, जो कि यहाँ पे एनहांसमेंट के तौर पे दिखता है। जितना ज़्यादा आप स्कीमा यूज करते हो, गूगल आपको अच्छे से आपका पोस्ट को समझ भी पाता है और सही से रैंक करवाता भी है। लेकिन लोग क्या करते हैं भाई, स्कीमा को सही से इस्तेमाल नहीं करते हैं, जो कि बहुत बड़ा गलती है। आपको सही से स्कीमा को इस्तेमाल करना चाहिए, तभी आपका पोस्ट सही से गूगल पे रैंक करेगा, क्योंकि गूगल समझ पाएगा कि इस कंटेंट, इस कंटेंट के अंदर है क्या, तभी वो बेहतर तरीके से उसको रैंक देगा। इसलिए स्कीमा सही से इस्तेमाल करना चाहिए। उसके बाद आपको मिलता है सिक्योरिटी एंड मैनुअल एक्शन। देखो यहाँ पे क्या हमें पता लगता है, देखो मैनुअल एक्शन अगर कोई एरर है, सिक्योरिटी इशू है, तो यहाँ पे दिखेगा हमें।
जो कि यहाँ पे नो इशू डिटेक्टेड। ये नॉर्मली बहुत सारे वेबसाइट के साथ नो इशू ही होता है, लेकिन कुछ कुछ वेबसाइट जो कि स्पैम करते हैं उनका यहाँ पे एरर देता है गूगल। उसके बाद आपको मिलेगा लिगेसी टूल एंड रिपोर्ट्स। ये ऑप्शन अभी के टाइम पे कोई काम का नहीं है, ये है तो अभी क्योंकि इसका बारे में जो पुराना डेटा था वो थोड़ा समझ सकते हो, लेकिन अभी हमारा कोई काम नहीं है अभी इस पे। पहले था हम लोग यहाँ पे क्या कर रहे थे, इंटरनेशनल टारगेटिंग। मान के चलो हम लोग सिर्फ यूएस को टारगेट कर रहे हैं, वहाँ पे जाके सिलेक्ट कर रहे थे। ये वेबसाइट पर्टिकुलरली यूएस के लिए है, लेकिन अब वैसा नहीं है, अब हर एक वेबसाइट कहीं भी रैंक कर सकता है, ठीक है। उसके बाद आपको मिलेगा ऑप्शन लिंक्स। लिंक्स पे जाओगे तो आपको यहाँ पे पता लगेगा आपको कितने सारे वेबसाइट से लिंक मिला है, कितने सारे वेबसाइट से आपने लिंक लिया है, मतलब कौन से कौन से वेबसाइट से बैकलिंक लिया है, किसको आपने एक्सटर्नल लिंक दिया है, आपने इंटरनल लिंकिंग कैसे किया है, सब कुछ डेटा यहाँ पे मिलता है। इसको डीपली एक्सप्लेन आगे करेंगे। उसके बाद ऑप्शन मिलता है सेटिंग्स। दोस्तों सेटिंग काफ़ी इंपॉर्टेंट है, क्योंकि आप चाहो तो सीधे सीधे यहाँ पे रिमूव प्रॉपर्टी, आप चाहो तो यहाँ पे प्रॉपर्टी को रिमूव भी कर सकते हो, लेकिन हम रिमूव नहीं करेंगे। देखो अगर आप चाहते हो भाई मैं इस वेबसाइट पे काम नहीं करूंगा, इसको डिलीट करूंगा, सीधे सीधे रिमूव प्रॉपर्टी, Search Console से सारा डेटा हट जाएगा। उसके बाद ऊपर देखो यहाँ से ओनर वेरिफिकेशन कैसे हुआ है वो दिखाएगा, ऑलरेडी हमने वेरीफाई किया है जो कि दिख रहा है। उसके बाद यूज़र परमिशन, किस किस को आपने परमिशन दिया है, आप लोग चाहो तो किसी दूसरे को यहाँ से उसको परमिशन भी दे सकते हो। उसके बाद यहाँ पे एसोसिएशन, मतलब कितने किसके साथ एसोसिएट है ये आ, Search Console, तो यहाँ पे बता रहा है यूट्यूब चैनल, मतलब मेरा जो Soumya Help यूट्यूब चैनल के साथ मेरा वेबसाइट एसोसिएट है, तो वेरीफाई मैंने किया है तभी यहाँ पे ऐसा दिख रहा है, ठीक है। लेकिन लोग क्या करते हैं भाई, ऑथोरिटी बढ़ाना चाहते हैं लेकिन उसका प्रोफाइल्स नहीं बनाएंगे। आपको अगर अथॉरिटी बढ़ाना है तो उसका सोशल मीडिया हैंडल्स बनाओ और यूट्यूब चैनल बनाओ और उनको लिंक करो, तभी वो अथॉरिटी बढ़ता है, ठीक है। उसके बाद देखोगे यहाँ पे चेंज ऑफ एड्रेस, आप चाहो तो यहाँ पे एड्रेस वगैरह चेंज कर सकते हो, यहाँ पे बल्क डेटा एक्सपोर्ट कर सकते हो और यहाँ पे क्रॉल स्टार्ट देख सकते हो, ठीक है। तो ये सारा डेटा आपको अच्छे से देता है, तभी आप लोग अपने वेबसाइट के बारे में सारा डेटा लोगे तो तभी आप समझ भी पाओगे, ठीक है। तो ये था सारा फीचर्स। दोस्तों अब टाइम है हम लोग हर एक फीचर को अच्छे से एक्सप्लोर करें, तभी आप लोग इसको समझ पाओगे कि कैसे आपको इस्तेमाल करना है। दोस्तों सबसे पहले हम परफॉर्मेंस तो यहाँ पे दिखता है, लेकिन परफॉर्मेंस में जाएंगे नहीं, हम लोग सबसे पहले चलेंगे इंडेक्सिंग पे, क्योंकि जब भी हम वेबसाइट को स्टार्ट करते हैं हमारा पहला इशू यही पे आता है, भाई इंडेक्स नहीं हो रहा है। तो लोग यहाँ पे इंडेक्सिंग पे दिक्कत मतलब उनको होता है, तो सबसे पहले यही पे चलते हैं। पेजेस पे क्लिक करोगे तो आपको दिखेगा भाई यहाँ पे मेरा 49 इंडेक्स हुआ है और 442 जो कि इंडेक्स नहीं हुआ है, लेकिन ये कौन सा चीज़ है वो भी देखना पड़ेगा। तो लोग यहाँ पे बोलते हैं भाई हमारा एरर दे रहा है, क्या एरर है इसको तो समझो क्या एरर है, ठीक है। यहाँ पे देखोगे स्क्रॉल करोगे तो यहाँ पे देखेगा why pages are not index, तो यहाँ पे देखो भाई पेज विथ रिडायरेक्ट, तो यहाँ पे 163 पेज जो कि इंडेक्स नहीं है, जो कि रिडायरेक्ट है, और इनको मुझे इंडेक्स करवाना भी नहीं है ना। तो सबसे पहले इनको देखो, क्या है एरर, अभी स्क्रॉल डाउन करोगे तो देखेगा, देखो तो यहाँ पे ए एम पी पेज और जो पेजेस को मुझे मैंने हटाया है, देखिए इनको मैंने रिडायरेक्शन भी लगाया है और इसीलिए ये एरर दे रहा है, मतलब इनको मुझे इंडेक्स भी नहीं करवाना है। इसको मैं क्या कर सकता हूँ, इनको Search Console से रिमूव भी कर सकता हूँ। इनको कॉपी करूंगा और रिमूवल रिक्वेस्ट पे डाल दूंगा, ये इनको रिमूव कर दो, वो भी अच्छा है, अदरवाइज इनको बस हमें इग्नोर ही करना है, ठीक है। और इसके बाद अगेन चलते हैं, अगेन क्या है इशू, स्क्रॉल डाउन करेंगे, देखो पेज विथ रिडायरेक्ट गया, उसके बाद मिलेगा exclude by no index tag. मैंने कुछ नो इंडेक्स टैग लगाया है जो कि इंडेक्स इसीलिए नहीं हो रहा है, वो 83 यूआरएल है, देख सकते हो। और क्या है भाई ये सब, देखो यहाँ पे सर्च क्वेरी, इसको क्या इंडेक्स कराना है, और यहाँ पे देखो कैटेगरी, एम्बेड, ये सब ऑथर यूआरएल, कैटेगरी यूआरएल, और यहाँ पे देखो टैग भी यहाँ पे दिख रहा है, और यहाँ पे पेजेस का मतलब नंबरिंग ऑफ पेजेस वो भी दिख रहा है। ये सबको भाई मुझे इंडेक्स क्यों करवाना है, मुझे नहीं करवाना है इन सबको इंडेक्स, इसीलिए मैंने इनको नो इंडेक्स टैग लगाया है। गूगल तो कह रहा है भाई सबको इंडेक्स करा दो, ये नहीं होना चाहिए, ठीक है। इनका अगर हम इनको इंडेक्स कराएंगे तो ये भी सर्च इंजन पे कहीं ना कहीं दिखेंगे, जो कि कोई अगर क्लिक करेगा उसको वैलिड डेटा नहीं मिलेगा। तो इसके लिए मतलब ये एक डुप्लीकेट पेज की तरह एक्शन करेगा। सो हम लोग इनको इंडेक्स नहीं कराएंगे, इसलिए मैंने इनको नो इंडेक्स टैग लगाया है। तो ये कोई एरर नहीं है, ठीक है। अगर आपका इंडेक्स जो यहाँ पे इंडेक्स हो रहा है वो आपका पोस्ट ही सिर्फ इंडेक्स होना चाहिए, बाकी कुछ नहीं चाहिए, क्योंकि हम लोग चाहते हैं अपना पोस्ट Google Search Console पे मतलब गूगल पे रैंक करे और वहाँ पे Traffic आए, क्योंकि हमारा पोस्ट ही ऑडियंस के लिए है, बाकी जो कुछ भी है वो ऑडियंस के लिए नहीं है, तो उनको हम लोग इग्नोर ही करेंगे। उसके बाद देखो यहाँ पे रिडायरेक्ट एरर और alternative page with proper canonical tag, इस पे देखो इसमें क्या क्या है ऑप्शंस, यहाँ पे क्या क्या यूआरएल देखो भाई, ये देखो ए एम पी और कमेंट पेज, ये सब भाई इनको तो इंडेक्स नहीं कराना है ना, तो इनको गूगल भी दिखा रहा है भाई, इनको ध्यान आप मत दो, सिर्फ देखो जो इंडेक्स पेज है यहाँ पे दिखेगा आपको view data about index page, इस पे क्लिक करोगे तो आपको दिखेगा आपका कौन सा कौन सा यूआरएल इंडेक्स हुआ है। जैसे देखो about us generator, tools gen coupon code, जितना सारा मेरा पोस्ट का यूआरएल है यहाँ पे इंडेक्स है। तो बस मुझे यही चाहिए और कुछ भी नहीं चाहिए। अगर मेरा इंडेक्स हो रहा है तो ये सब इंडेक्स हो रहा है तो ओके है, कोई दिक्कत नहीं। बाकी मुझे इन सबको इग्नोर करना पड़ेगा। देखो यहाँ पे crawled and currently not indexed, लेकिन एक इशू क्या है देखो यहाँ पे भाई ये टैग क्रॉल हो चुका है, लेकिन वो देखो टैग क्रॉल हो चुका है मेरा, यहाँ पे फाइल पैथ क्रॉल हो चुका है, तो थोड़ी ना मैं इन सबको इंडेक्स कराऊंगा, तो ये इनको मैं इग्नोर ही करूंगा। या तो हो सकता है मैं इनको क्या करूं, सीधे जाऊं Search Console पे रिमूवल रिक्वेस्ट डाल दूं। रिमूवल रिक्वेस्ट कैसे डालते हैं, मान के चलो इसको मैं रिमूव करूंगा सर्च से, कॉपी करूंगा, यहाँ पे रिमूवल्स पे चलूँगा और न्यू रिक्वेस्ट यहाँ पे डालूंगा यूआरएल और यहाँ पे नेक्स्ट हो जाएगा।
ठीक है, इस तरह से आप रिमूवल रिक्वेस्ट डाल सकते हो, लेकिन आपको इनको देखना नहीं है, ठीक है। जो भी एरर दे रहा है, अगर आपका पोस्ट सही से इंडेक्स हो रहा है तो और कुछ ध्यान मत दो, ओके, ठीक है। इंडेक्सिंग में समझ आ गया। और उसके बाद लोग यहाँ पे क्या करते हैं भाई, Search Console पे समझ नहीं, मैं आपको दिखाता हूँ एक चीज़, जैसे कि वो पी टूल पे चलता हूँ, तो इसको मैं अभी कॉपी करूँगा और यहाँ पे डालूँगा। लोग इंडेक्स चेक करना नहीं पता है उनको सही से, भाई यहाँ पे अपना यूआरएल को डालो और देखो भाई इंडेक्स है कि नहीं दिखेगा, ठीक है। कुछ लोग अगर यहाँ पे यूआरएल इंडेक्स है तो लोग जाके देखते हैं साइट डॉट, उसके बाद वेबसाइट का नाम डालते हैं, जैसे कि उनको वहाँ पे नहीं दिखता है, तो भाई मेरा तो इंडेक्स तो बता रहा है लेकिन वहाँ पे तो नहीं दिख रहा है गूगल पे, तो वैसे भी आपको टेंशन नहीं लेना है। अगर आपको यहाँ पे उसके अंदर सर्च आपको डेटा दे, मतलब Search Console आपको बोल रहा है कि भाई आपका पोस्ट गूगल पे है, तो आप मान लो गूगल पे है, वो अपने आप यूजर को दिखेगा, आपको जरूरी नहीं मैनुअली जाके चेक करने के लिए। भाई आप अपना काम करो, आपका काम क्या है, कंटेंट प्रोड्यूस करना और Search Console के अंदर डेटा देखना, बाहर आप मत देखो, जो ऑडियंस है उनको गूगल दिखाएगा ही दिखाएगा, आप काम करते रहो, ठीक है। तो उसके बाद कुछ लोगों का अगर इंडेक्स नहीं होता है, सिंपल यहाँ पे रिक्वेस्ट के लिए डाल सकते हो, रिक्वेस्ट इंडेक्सिंग। अगर इंडेक्स नहीं है तो यहाँ पे रिक्वेस्ट इंडेक्सिंग पे क्लिक कर देना, तो वो रिक्वेस्ट भी कर देगा गूगल को, ठीक है। तो ये काम जब भी आप पोस्ट पब्लिश कर रहे हो तो यहाँ पे यूआरएल डालो और इंडेक्सिंग के लिए यहाँ पे मैनुअल रिक्वेस्ट भी कर सकते हो, कोई दिक्कत नहीं, हो जाएगा वैसे भी, ठीक है। तो यहाँ पे यूआरएल इंस्पेक्शन जो टूल है आपने ऐसा यूज़ करना है। उसके बाद देखो यहाँ पे एक वीडियो पेज, दोस्तों अगर आपके पोस्ट में आपने वीडियो डाला है और सिर्फ वीडियो डाल देने से वो मतलब इसको डिटेक्ट नहीं करेगा, अगर आपने वीडियो स्कीमा डाला है तभी डिटेक्ट करेगा और सही से इंडेक्स भी करेगा। जैसे कि यहाँ पे देखो मैंने यहाँ पे जितने सारे वीडियो डाल रखा है, ये देखिए ये सारे पोस्ट के अंदर वीडियो एडेड है, ठीक है। और यहाँ पे मुझे ऑटोमेटिक ये डिटेक्ट भी हुआ है ये सारा वीडियो, और यहाँ पे दिख भी रहा है सात वीडियो यहाँ पे एडेड है और मैंने यहाँ पे वीडियो स्कीमा भी डाल रखा है, ठीक है। तो आप लोग स्कीमा भी डालो तो अभी अच्छे से इंडेक्स भी होगा, ठीक है। तो यहाँ पे मोस्टली ये चीज़ पे फोकस करो। और इसके बाद साइट मैप बहुत इंपॉर्टेंट है, लोग सही से साइट मैप भी नहीं डालते, साइट मैप जनरेट भी नहीं करते हैं। तो आप सबसे पहले साइट मैप जनरेट करो। और देखो यहाँ पे मैंने रैंक मैथ का साइट मैप डाला है और यहाँ पे 21 जो कि पोस्ट का यूआरएल है, उसके बाद आपको दिखेगा साइट मैप डॉट एक्सएमएल, इसको क्लिक करेंगे तो आपको टोटल दिखेगा। देखिए यहाँ पे इमेज साइट मैप, मेरा पोस्ट यहाँ पे 27 यूआरएल डिटेक्टेड हुआ है, लेकिन इमेज का यूआरएल देखिए 194, इतने सारे इमेजेस है, इसीलिए टोटल मुझे ज़्यादा यहाँ पे दिख रहा था साइट मैप डॉट एक्सएमएल पे, ठीक है। 221 यूआरएल जो कि इमेज का यूआरएल मिला के, ठीक है, समझ गए। तो आपको इसी तरह अपना साइट मैप भी सबमिट करना है। ओके गॉट इट. यहाँ पे इंडेक्सिंग के लिए मैंने आपको समझा दिया, इस तरह से फोकस करो। उसके बाद दोस्तों यहाँ पे आपको मिलेगा ऑप्शन परफॉर्मेंस, अभी डिस्कस करेंगे क्योंकि परफॉर्मेंस काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। परफॉर्मेंस को ऐसे समझो, यहाँ पे सबसे पहले देखो वेब ऑप्शन से वेब, इमेज, वीडियो, न्यूज, आप यहाँ पे देख सकते हो आपका आपका इमेज कैसे परफॉर्म कर रहा है, आपका वीडियो कैसे परफॉर्म कर रहा है, आपका न्यूज़ कंटेंट वो कैसे परफॉर्म कर रहा है। लेकिन हमारा मेनली ये वेब पे ही रखेंगे क्योंकि हम फोकस वेब पे ही कर रहे हैं, तो वो अप्लाई करेंगे। उसके बाद देखो डेट, आप चाहो तो यहाँ पे लास्ट सिक्सटीन मंथ का डेटा देख सकते हो, बारह महीने का डेटा देख सकते हो, छः महीने का डेटा देख सकते हो, यहाँ पे तीन महीना अट्ठाईस दिन सात दिन और मोस्ट रिसेंट डेट। तो यहाँ पे लास्ट थ्री मंथ का है तो वही रहने देते हैं और अप्लाई पे क्लिक करते हैं। और अभी देखो, अभी आपको यहाँ पे पता लगता है भाई टोटल क्लिक्स, लोग समझते हैं भाई इंप्रेशन, मतलब बहुत लोग मैंने देखा है वो बोलते हैं भाई मुझे इतने सारे Traffic आ रहा है, मतलब इतने सारे इंप्रेशंस आ रहा है। भाई इंप्रेशन का कंसेप्ट यही है कि अगर कोई सर्च किया, आपका वेबसाइट वहाँ पे दिखा है, ज़रूरी नहीं कि उसने उस पर क्लिक किया है। इंप्रेशन मतलब कि वहाँ पे दिखा है, वो होता है इंप्रेशन। इसका मतलब नहीं कि ये Traffic है। और ये क्लिक्स मतलब है कि वो सर्च करने के बाद इतने लोगों ने आपको क्लिक किया है। दो दो लाख छिहत्तर हज़ार का इंप्रेशन मिला है, उसमें मुझे क्लिक मिला है सिर्फ उन्नीस हज़ार, जो कि आप देखो एवरेज पोजीशन सत्रह, इसीलिए कम क्लिक है। अगर एवरेज पोजीशन दस पाँच होता, इसका मतलब मुझे ज़्यादा से ज़्यादा क्लिक मिलता। और उसके बाद CTR देखो, एवरेज CTR six point nine, लोगों का यहाँ पे CTR बहुत कम रहता है, मतलब उनको मिलियंस पे इंप्रेशन आएगा, लेकिन यहाँ पे CTR zero point something होता है। CTR को इंप्रूव करोगे तो इनडायरेक्टली Traffic बढ़ेगा। और CTR कैसे इंप्रूव होता है उसके लिए आप लोग एक वीडियो देख सकते हो, मैंने रिसेंटली ये वाला वीडियो डाला था, ठीक है। इसको देख के समझो CTR कैसे इंप्रूव होता है। इसका लिंक मैं आई बटन पर ऐड कर दूंगा, डिस्क्रिप्शन में भी ऐड कर दूंगा, CTR कैसे इंप्रूव कर सकते हो, ठीक है। तो उसके बाद आप देखो यहाँ पे ऑप्शन स्क्रॉल डाउन करोगे तो यहाँ पे आपको क्वेरी दिखेगा। यहाँ पे हम थोड़ा और डीप में चलते हैं। यहाँ पे हमने ऊपर ऊपर समझ लिया, आप थोड़ा हम डीपली चलेंगे। देखो यहाँ पे क्वेरी है और यहाँ पे पेजेस है, यहाँ पे कंट्रीज है और यहाँ पे डिवाइस है और यहाँ पे सर्च अपीयरेंस है और यहाँ पे देखो डेट है, ठीक है। तो यहाँ पे देखो दोस्तों, जो search appearance, good page experience, जो हम अगर हमारा वेबसाइट का स्पीड अच्छा है तो हमें ज़्यादातर यहाँ पे देखने को मिलता है गुड पेज एक्सपीरियंस पे अच्छा रिजल्ट। उसके बाद रिव्यू स्निपेट, देखो दोस्तों आप लोग स्कीमा को सही से इस्तेमाल नहीं करते हो। अगर आप सही से स्कीमा को इस्तेमाल करोगे तो यहाँ पे रिव्यू स्निपेट, अगर मैंने वीडियो भी डाला, देखो वीडियोस के अंदर से मुझे यहाँ पे इतने क्लिक्स आया है वीडियो के वजह से। तो आप अपने जो कंटेंट के अंदर एनहांसमेंट पे बहुत सारे स्कीमा इस्तेमाल करो। जैसे कि आप वीडियो डाल रहे हो तो वीडियो स्कीमा ऐड करो, अगर आप रिव्यू कुछ डाल रहे हो मतलब उसका रिव्यू स्कीमा भी ऐड करो, तभी वो अच्छा रैंक आपको मिलेगा, तभी आपको अच्छा रिजल्ट मिलेगा, देख सकते हो, ठीक है। तो ये सारा था सर्च अपीयरेंस। लेकिन आप यहाँ पे देखो क्वेरीज, क्वेरीज को समझना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, क्योंकि हमारा क्या है, हम लोग टारगेट करते हैं एक कीवर्ड पे, लेकिन वो पोस्ट हजारों कीवर्ड पे रैंक करता है। तो इसलिए आपको यहाँ पता लगेगा भाई कौन से कौन से क्वेरी पे हमारा जो वेबसाइट है वो रैंक कर रहा है। तो उसके लिए हम लोग थोड़ा डिटेल में जाएंगे, पोस्ट पेजेस पे यहाँ पे चलेंगे।
और उसके बाद हम लोग स्पेसिफिक पोस्ट को ओपन करेंगे कि हम देखेंगे, एनालाइज करेंगे। जैसे कि मान के चलो मैं यहाँ पे एनालाइज करता हूँ ये वाला रिसेंट वाला जो हमारा चीज़ है, इसको एनालाइज करते हैं, ठीक है। How to change billing address in Amazon, इसको एनालाइज करते हैं। ये जो वेबसाइट है, मतलब ये जो पोस्ट है, कहाँ कहाँ पे रैंक कर रहे हैं सबसे पहले देखो। लास्ट थ्री मंथ में ट्रैफिक कहाँ से लिया है भाई, इंडिया से लिया है 414 क्लिक्स, पाकिस्तान से 45 क्लिक्स, और यहाँ पे यूनाइटेड स्टेट से 10 क्लिक और बांग्लादेश से थर्टीन। तो यहाँ पे आपको कंट्री वाइज दिखेगा कि भाई कहाँ कहाँ से क्लिक ले रहा है। लेकिन देखो यहाँ पे आपको इंप्रेशन दिख रहा है कहाँ पे ज़्यादा है। आ, देखो इंप्रेशन ज़्यादा इंडिया पे है और देन है यहाँ पे कहाँ पे देखो यूनाइटेड स्टेट और उसके बाद यूके। तो हमारा जो मेजर कंट्री है इस पोस्ट के लिए वो टारगेटेड है India, United State and UK. तो हम लोग यहाँ पे क्या करेंगे, इंप्रेशन बेसिस पे क्लिक कर देंगे तो यहाँ पे फिल्टर हो जाएगा। देखो इंडिया पे ज़्यादा क्लिक्स है और देखो यहाँ पर यूनाइटेड स्टेट पे मतलब आ, देखो CTR देखो इंडिया पे थ्री परसेंट का CTR है, लेकिन भाई यूनाइटेड स्टेट पे जीरो पॉइंट थ्री और यूके में जीरो पॉइंट वन का CTR है। अगर हम लोग इसको इम्प्रूव कर देते हैं तो बहुत अच्छा रिजल्ट मिल सकता है। और ऊपर से और एक चीज़ नोटिस करो, यहाँ पे पोजीशन 8.7 मतलब हमारा टॉप 10 के अंदर इंडिया पे आ रहा है, लेकिन यूएस के अंदर टॉप 17 के मतलब टॉप 20 के अंदर आ रहा है। और वहीं पे देखो यूनाइटेड किंगडम यानी कि यूके में देखो 11 मतलब टॉप 11 के अंदर आ रहा है, मतलब टॉप 10 में नहीं है, तो फर्स्ट पेज में नहीं सेकेंड पेज पे रैंक कर रहा है। इसीलिए इसीलिए यहाँ पे CTR बहुत कम है। अगर हम टॉप 10 के अंदर रैंक करेंगे तो थोड़ा CTR हमें ज़्यादा मिलता है, जैसे कि देख पा रहे हो, ठीक है। तो अभी हम क्या करेंगे, यहाँ पे यूनाइटेड स्टेट पे दिख तो रहा है बहुत जगह पे, लेकिन हमें क्लिक नहीं मिल रहा है। तो कौन से कौन से कीवर्ड पे कहाँ कहाँ पे रैंक कर रहे हैं वो क्लिक कर देखेंगे। सबसे पहले यहाँ पे क्लिक करेंगे यूनाइटेड स्टेट, तो हमारा कंट्री यहाँ पे सिलेक्टेड हो गया भाई यूनाइटेड स्टेट। थोड़ा लोड हो रहा है तो वेट करिए, हो गया। देखो कंट्री यहाँ पे सिलेक्टेड हो गया यूनाइटेड स्टेट पे कहाँ कहाँ पे रैंक कर रहा है, और यहाँ पे भी हम क्वेरी देखेंगे। अभी आप लोग क्वेरी को अच्छे से एनालाइज करो, ठीक है। यहाँ पे नंबर टेन भी रैंक कर रहा है और इस पे CTR बहुत कम और इंप्रेशन ज़्यादा ले रहा है और क्लिक जस्ट तीन ही आया है। अगर हम इसको रैंक इंप्रूव कराए तभी हमें अच्छा रिजल्ट मिलेगा। और ऐसे करके यहाँ देख सकते हो यहाँ पे 300 कितना कीवर्ड हमें मिल रहा है, 353 कीवर्ड्स मिल रहा है। अगर हम लोग यहाँ पे इसको 500 पे डाल दे तो सारा कीवर्ड हमें दिखेगा। तो दिखने के बाद देखिए यहाँ पे इंप्रेशंस तो आ रहा है लेकिन इनमें क्लिक नहीं आ रहा है। देखो यहाँ पे 27 नंबर पोजीशन पे रैंक कर रहा है। तो यहाँ पे हमें बहुत सारे कीवर्ड्स दिखता है जिनमें हम रैंक कर रहे हैं, लेकिन इतने सारे कीवर्ड्स पे हम लोग क्या किए होंगे, ना ही हमने इसको आर्टिकल पे इंक्लूड किया होगा, ना ही हमने इसको सही से ऑप्टिमाइज किया होगा। जैसे कि यहाँ पे देखो how do I change the billing address on Amazon, ये छोटे छोटे कीवर्ड्स जो कि एफ ए क्यू के लिए एलिजिबल हो सकते हैं। हम लोग एफ ए क्यू कैसे डालते हैं, मतलब अपने पोस्ट के अंदर कोई कीवर्ड को यहाँ पे डालते हैं, जैसे कि मैं एग्जांपल के लिए बताता हूँ आपको, यहाँ पे इनकॉग्निटो मोड पे चलते हैं, हाउ टू, जैसे कि मैंने कीवर्ड डाला how to change billing address on Amazon, जिसके आप ये देख सकते हो। और हम लोग क्या करते हैं, एफ ए क्यू कहाँ से उठाते हैं, हम लोग एफ ए क्यू यहीं से उठाते हैं, जो कि गलत है। अगर आप एफ ए क्यू यहीं से उठाओगे, ऑलरेडी यहाँ पे किसी ना किसी का आंसर दिया हुआ है, लेकिन स्टार्टिंग में ये करना सही है क्योंकि आपके पास डेटा ही नहीं है। लेकिन आप लोग वैसा ना करो, क्योंकि जब आप पोस्ट लिख लोगे, जैसे कि हमने हमने अभी लिखा पोस्ट, हमने अभी लिखा है, तो यहाँ पे हमें दिख रहा है डेटा, देख सकते हो, यहाँ पे हमें दिख रहा है बहुत सारे क्वेश्चन हमें मिलेगा जो कि छोटे छोटे क्वेरी है। तो इनको हम लोग क्या कर सकते हैं, इनको लेके हम लोग देखो what is Amazon billing address, ये सबको हम लोग छोटे छोटे how do we update my billing address on Amazon, ये छोटे छोटे क्वेरी होगा। ये छोटे छोटे क्वेरी को यहाँ पे देखो क्या नहीं change billing address on Amazon, ठीक है, ये छोटी छोटी क्वेरी हमें यहाँ से मिलता है, जिनको हम क्या करेंगे, हमें आज एफ ए क्यू अपने वेबसाइट के अंदर ऐड करना है, अपने पोस्ट के अंदर ऐड करना है। मतलब आप एक बार पोस्ट को लिखोगे, उसके बाद आपके पास कुछ दिन के बाद डेटा आ जाएगा, सारे सारे कीवर्ड जहाँ पे आपका पोस्ट रैंक कर सकता है, उसके अकॉर्डिंग आपको कीवर्ड को ऑप्टिमाइज करके अगेन पोस्ट को अपडेट करना पड़ेगा, ठीक है। तो यहाँ पे लोग कंफ्यूज होते हैं कि भाई अपडेट कैसे करेंगे पोस्ट को। तो अगर आप लोग भी कंफ्यूज हो तो इसके लिए मुझे कमेंट करो, मैं इसके ऊपर एक डेडिकेटेड गाइड लेके आऊँगा कि हम लोग कैसे हम लोग ऑप्टिमाइज करके अपने पोस्ट को अपडेट करेंगे कुछ दिन के बाद। क्योंकि नॉर्मली क्या होता है, आप लोग आर्टिकल लिख देते हो, छोड़ देते हो, लेकिन ऐसा नहीं होता है। सबसे पहले हम लोग कीवर्ड रिसर्च करते हैं, कीवर्ड के ऊपर आर्टिकल लिखते हैं और पोस्ट पब्लिश कर देते हैं। लेकिन उसके बाद एक दो महीने के बाद हम देखेंगे हमारा पोस्ट कहाँ कहाँ रैंक कर रहा है, उसका एनालिसिस करेंगे इस तरह से और उसको ऑप्टिमाइज करेंगे, तभी वो पोस्ट सही से रैंक करेगा। ये प्रॉपर फॉर्मेट होता है। अगर आपको प्रैक्टिकली इसको समझना है कमेंट करो, मैं इसके ऊपर कंप्लीट गाइड लेके आऊँगा कि प्रैक्टिकली आप लोग कैसे अपना पोस्ट को अपडेट करोगे according to search console data, ठीक है। तो मैं गाइड लेके आऊँगा, कमेंट करना जरूरी है। तो इसी हिसाब से आपको बहुत सारे कीवर्ड को नया नया कीवर्ड का आइडिया मिलेगा। और यहाँ पे मैंने बोला था कि नया कीवर्ड का आइडिया, तो यहाँ पे हमने जो देखा वो सिमिलर है। तो यहाँ पे मैं आपको और एक कीवर्ड को और एक पोस्ट को लेके एग्जाम्पल दिखाता हूँ, ठीक है। मैं इसको अभी क्लोज करता हूँ, ठीक है, आप बेहतर तरीके से समझ पाओगे। तो यहाँ पे मान के चलो पेजेस पे क्लिक करते हैं, तो यहाँ पे आपको दिखेगा बहुत सारे कीवर्ड। यहाँ पे देखो टूल्स जेन कूपन कोड, मैं इसको क्लिक कर, ठीक है। तो इसको क्लिक करने के बाद यहाँ पे क्वेरी पे चलूंगा, तो यहाँ पे मैं देखूंगा भाई देखो क्या क्या सर्च होता है। देखो tools and coupon code, tools and coupon code, यहाँ पे टूल्स एंड प्राइस और टूल्स एंड रिव्यू। और यहाँ पे आपको क्या मिला भाई, वर्ड एआई कूपन भी लोग सर्च करते हैं। और देखो वर्ड एआई कूपन सर्च भी करते हैं, मतलब 47 पोजीशन पे मेरा आर्टिकल है, लेकिन स्टिल यहाँ पे 72 इंप्रेशन है, 47 नंबर पे, समझ पा रहे हो। तो वर्ड एआई कूपन कोड भी लोग सर्च करते हैं। तो मुझे क्या है, मैंने आर्टिकल तो लिखा था टूल्स एंड कूपन कोड के ऊपर, लेकिन मुझे यहाँ पे मिल गया आइडिया भाई वर्ड एआई पे भी लोग सर्च कर रहे हैं, तो मैं इसका कूपन कोड का एक पोस्ट भी लिख सकता हूँ।
समझ पा रहे हो कि नहीं? तो ऐसे भी हम लोग कर सकते हैं। तो यहाँ से मुझे मिल गया भाई एक नया आइडिया। उसके बाद देखो R F promo code, R F coupon code, तो ऐसे भी लोग सर्च करते हैं। देखो आर एफ कूपन कोड के बारे में देखो थर्टी एट पे रैंक कर रहा है, स्टिल यहाँ पे कितना इंप्रेशन, बहुत ज़्यादा इंप्रेशन, तो इसका मतलब है इसके ऊपर बहुत ज़्यादा सर्चेस हो रहा है। तो इस हिसाब से हम लोग ऑप्टिमाइज करके इन सारे कीवर्ड्स पे भी आर्टिकल लिख सकते हैं, क्योंकि हमें आइडिया यही से मिलेगा, ठीक है। तो और भी देखेंगे भाई, देखो यहाँ पे इंडेक्सिफिकेशन रिव्यू, भाई देखो मतलब यहाँ पे 60 पोजीशन पे रैंक कर रहा है, लेकिन इसके बारे में भी सर्च इतना अच्छा है। तो आप खुद देखो यहाँ पे मैंने एक कीवर्ड मतलब एक पोस्ट को टारगेट किया था एक कीवर्ड पे, लेकिन मुझे यहाँ पे आइडिया मिल रहा है बज सुमो कूपन कोड, भाई इस पे 26 नंबर पे रैंक कर रहा है, लेकिन इस पे भी देखो इतना ज़्यादा इंप्रेशंस है। 26 नंबर पे रैंक करने के बाद भी यहाँ पे 176 इंप्रेशंस है। मुझे यहाँ पे आइडिया मिल रहा है कि मैं कौन से कौन से कीवर्ड पे आर्टिकल डाल सकता हूँ, है कि नहीं। तो समझ ही सकते हो मैं क्या बताना चाहता हूँ। और ये देखो भाई, इससे मुझे बहुत मौज कूपन कोड, स्पाई फू कूपन कोड, भाई यहाँ पे मुझे ढेर सारे आइडिया मिलता है, कीवर्ड आइडिया, ठीक है। यहाँ पे देखो सेमरस कूपन कोड 2016 और आर्टिकल बिल्डर कूपन, भाई यहाँ पे हर एक चीज़ के लिए हमें आइडिया मिल जाएगा कि भाई किसके लिए आप आर्टिकल लिखो। ये सारे के सारे कीवर्ड पे हम आर्टिकल डाल सकते हैं, यहाँ पे हमें आइडिया मिलता है। लेकिन आइडिया मिलेगा कैसे भाई, जब आप एनालाइज करोगे, जब आप आके कंटेंट के अंदर अपने Search Console के अंदर झांकोगे, आप तो वो करते नहीं हो, आप तो वो देखते नहीं हो, आपको आइडिया मिलेगा कैसे? ऐसे आपको करना है भाई, ऐसे आपको समझना है चीज़ों को, तभी आपको बेहतर रिजल्ट मिलेगा, तभी आप काम सही से कर पाओगे, ठीक है। आप आइडिया मिल गया ना कि किस तरह से आपको नए नए कीवर्ड्स मिलेगा Search Console से। तो इसी तरह से मैं काम करता हूँ, जो कि एक जेन्युइन फैक्ट है, और आप लोग इस पर ध्यान नहीं देते हो। लेकिन जितने सारे एसईओ एजेंसी है जो एसईओ करते हैं, मोस्टली वो पावरफुल Search Console को ही इस्तेमाल करते हैं, और इसी हिसाब से हम लोग इस्तेमाल करते हैं। देखो यहाँ पे जेन आप प्रोमो कोड, भाई क्या चाहिए, और इतने सारे कीवर्ड का आइडिया हमें यहीं पे मिल जाता है, समझ पा रहे हो ना। तो होपफुली आपको ये समझ में आ गया। तो अभी हम लोग नेक्स्ट पॉइंट पे चलते हैं। जैसे कि अभी हमने क्या किया, यहाँ पे हमने अच्छे से परफॉर्मेंस को एनालाइज कर लिया। तो इसी तरह आप लोग परफॉर्मेंस को एनालाइज करके अपनी कंटेंट को ऑप्टिमाइज कर सकते हो, जिसके चलते आपका रैंक भी इंप्रूव होगा और आपको Traffic भी ज़्यादा मिलेगा। और इसी हिसाब से आप चेक भी कर सकते हो आपको कौन से कौन से कंट्री से Traffic आ रहा है, जैसे इंडिया से, पाकिस्तान से, मोरक्को से, या यूएई से, नेपाल से देख, देख सकते हो। सारा का सारा डेटा आपको यहीं पे मिल जाता है। उसके बाद हमने साइट मतलब देखो हमने परफॉर्मेंस का ख़त्म किया, यूआरएल इंस्पेक्शन का काम खत्म किया और इंडेक्सिंग का ऑलरेडी हमने डिस्कस कर लिया। अब चलेंगे पेज एक्सपीरियंस पे। दोस्तों यहाँ पे देखो पेज एक्सपीरियंस, भाई ये चीज़ अभी ये जो डेटा आपको दिख रहा है ये कुछ दिन के बाद यहाँ पे डेटा नहीं दिखेगा, लेकिन यहाँ पे दिख रहा है कि आपका वेबसाइट का स्पीड सही है। और यहाँ पे कुछ लोगों का वेबसाइट का स्पीड बहुत ख़राब होता है, आपको एक अच्छा स्पीड मेंटेन करके रखना चाहिए, तभी आपका वेबसाइट अच्छे से रैंक करेगा। और इसके लिए अगर आपको गाइड चाहिए तो कमेंट करना, मैं कंप्लीट गाइड लेके आऊँगा, ठीक है। अभी उसके बाद इस पर मैं ज़्यादा नहीं कहूँगा, अभी सीधे चलते हैं एनहांसमेंट पे।
जैसे कि रिव्यू स्निपेट पे। देखो दोस्तों, यहाँ पे रिव्यू स्निपेट, ब्रॉडकॉम, एफ ए क्यू सारा का सारा आपको दिखेगा। देखो यहाँ पे ब्रॉडकॉम पे मेरे फिफ्टीन वैलिड है। देखो यहाँ पे वैलिड डेटा कौन सा कौन सा यूआरएल पे मैंने ब्रॉडकॉम यूज़ किया, ये सारा यूआरएल पे, ठीक है। अगर आप सही से सब कुछ एनेबल करोगे तभी आपको यहाँ पे डेटा दिखेगा। देखो एफ ए क्यू कहाँ कहाँ मैंने एफ ए क्यू डाला, नाइन पे, नाइन पोस्ट पे मेरा एफ ए क्यू है, वैलिड डेटा देख सकते हो यहाँ पे, ये पोस्ट पे एफ ए क्यू है, ये पोस्ट पे एफ ए क्यू है, जहाँ जहाँ मैंने एफ ए क्यू डाला है वो दिख रहा है, ठीक है। उसके बाद रिव्यू स्निपेट मैंने कहाँ कहाँ रिव्यू डाला, ट्वेल्व वैलिड आइटम, तो इस पर देखते हैं कहाँ कहाँ मैंने डाला है। यहाँ पे देख सकते हो रिव्यू यहाँ पे डाला है, यहाँ पे डाला है, और जितने सारे जगह पे ये रिव्यू मतलब आर्टिकल है तो यहाँ पे देख सकते हो रिव्यू यहाँ पे। अच्छा, ये जो आप समझो, ये जो रिव्यू स्निपेट आया कहाँ से है, मैंने एक प्लगइन यूज़ किया है के के स्टार रेटिंग, तो यहाँ से मुझे जो रिव्यू मिला है उनका डेटा आपको यहाँ पे शो हो रहा है, ठीक है। इस पर अगर क्लिक करूँगा अबाउट अस जनरेटर, यहाँ पे दिखेगा। अच्छा छोड़ो, यहाँ पे देखो इसका लोड हो रहा है। देखो यहाँ पे हमें रिव्यू मिला है, कितना रिव्यू भाई, नाइन थाउजेंड रिव्यू मिला है। ये मैनुअली लोगों ने रिव्यू किया है, नाइन थाउजेंड रिव्यू। अगर आप इसको देखोगे, मैं ओपन करता हूँ, दिखाता हूँ आपको, यहाँ पे देखो भाई नाइन थाउजेंड रिव्यू हमें मिला है यहाँ पे, ठीक है। तो ये मैनुअली लोगों ने किया है, जितने सारे लोग यूज़ करते हैं क्योंकि हमारा professional about us page generator tool है, तो इसको रेट भी करते हैं लोग यहाँ पे, ठीक है। तो यहाँ पे भी वो दिखा रहा है। उसके बाद देखो साइट लिंक सर्च बॉक्स, ये भी बाय डिफॉल्ट बन जाता है। उसके बाद वीडियो स्कीमा जो कि मैंने ऐड कर रखा है, premium rank math pro use करता हूँ, मतलब तभी यहाँ पे ऑटोमेटिक स्कीमा ऐड हो जाता है और ये अपने आप फीचर भी हो जाता है, जैसे कि देख पा रहे हो, ठीक है। उसके बाद manual issue and security issue कुछ भी नहीं होता है मैक्सिमम ब्लॉग पे, लेकिन अगर इशू हो भी जाता है तो आप डरिए मत, सबसे पहले अच्छे से समझिए कि क्या एरर दे रहा है, उसके बाद उसको रिव्यू के लिए डालिए, कुछ दिन के बाद वो सही हो जाएगा, ठीक है। तो उसके बाद आपको ऑप्शन मिलता है यहाँ पे सबसे इंपॉर्टेंट फीचर जो होता है लिंक्स, लिंक सेक्शन। ये लिंक बहुत ही ज़्यादा पावरफुल है दोस्तों। लिंक के अंदर आपको एक्सटर्नल लिंक दिखेगा कि भाई आपको कहाँ से लिंक मिला है, टॉप लिंकिंग पेजेस आपको यहाँ पे पता लगेगा, कौन सा आपका पोस्ट है, कौन सा आपका यूआरएल है जिसने ज़्यादा से ज़्यादा लिंक गेन किया है, तो यहाँ पे आपको दिख जाएगा कौन किस पे आपको ज़्यादा से ज़्यादा लिंक मिला है। उसके बाद आपको मिलता है यहाँ पे मोर पे क्लिक करोगे तो सारा का सारा पेज का डेटा मिल जाएगा, ठीक है। उसके बाद इंटरनल लिंक, आपने कैसे इंटरनल लिंक किया है यहाँ पे भी आपको सारा का सारा डेटा मिलता है। उसके बाद स्क्रॉल करोगे तो आपको मिलेगा टॉप लिंकिंग साइट्स, ठीक है। तो यहाँ पे आपको पता लगेगा कि कौन से साइट से आपको लिंक मिला है, तो यहाँ पे आपको मोर पे क्लिक करोगे तो सारे वेबसाइट का डेटा मिल जाएगा, किस किस वेबसाइट से आपको बैकलिंक मिला है। उसके बाद स्क्रॉल डाउन करोगे तो आपको मिलेगा टॉप लिंकिंग टेक्स्ट, मतलब किस टेक्स्ट के ऊपर, किस एंकर टेक्स्ट के ऊपर आपको लिंक दिया गया है। तो यहाँ पे देखो मुझे मिला है Soumya Help, जो एंकर टेक्स्ट है उसके ऊपर मुझे बैकलिंक मिला है, तो यहाँ पे आप देख सकते हो। तो डिटेल में देखने के लिए आप सीधे मोर पे क्लिक करोगे तो आपको सारा का सारा डिटेल में दिखेगा, ठीक है। तो मिल गया आइडिया। तो इसी तरह से आप लोग इसको भी एनालाइज कर सकते हो।
तो ये था पूरा का पूरा वीडियो। आप लोगों को यहाँ से इसी तरह इसको इस्तेमाल करना है। Search Console के इस्तेमाल करके आपको न्यू कीवर्ड का आइडियाज़ भी मिलेगा और उसके साथ आपको यहाँ पे बहुत सारे चीज़ मिलेगा जो कि स्पैमी बैकलिंक्स आप देखोगे कि किस में हमें स्पैमी बैकलिंक मिला है उसको हम रिमूव कर सकते हैं। और इसी तरह आप लोग इसको सही से इस्तेमाल भी कर सकते हो। और आप ये देखो यहाँ पे बटन है एक्सपोर्ट एक्सटर्नल लिंक्स, आप यहाँ पे चाहो तो कौन से कौन से वेबसाइट से बैकलिंक मिला है उसको सीधे सीधे एक्सपोर्ट भी कर सकते हो। ठीक है, क्लियर है? सारा का सारा डेटा यही से आपको क्लियर होना चाहिए भाई। इस तरह से आप Search Console के इस्तेमाल करो, आपको बहुत अच्छा रिजल्ट मिलेगा। तो आज का वीडियो बस यही तक था। अगर आपको वीडियो में कोई डाउट है तो कमेंट करके पूछिए। अगर आपको वीडियो अच्छा लगा मेक श्योर वीडियो को लाइक करें, अपने दोस्तों के साथ शेयर करें। और डिटेल में कुछ टॉपिक पे एक्सप्लेनेशन चाहिए या फिर वीडियो वीडियो चाहिए डिटेल में तो कमेंट करके पूछ सकते हो, मैं डेडिकेटेड वीडियो लेके आऊँगा। तो आज का वीडियो बस यही तक था, मिलते हैं अगले फ्रेश वीडियो के साथ, तब तक के लिए धन्यवाद एंड लेट्स ग्रो टुगेदर।